So hello everyone, Pi network के एक और नए वीडियो पे आप लोगों को स्वागत है। जितने भी यूज़र्स pi network में रिसेंटली ज्वाइन हुए हैं या दो तीन साल से माइन कर रहे हैं, सभी लोगों के लिए बहुत बड़ा गुड न्यूज़ है pi coin लिस्टिंग को लेकर के। pi coin बहुत ही जल्द लिस्ट होने जा रहा है, Huobi global के अंदर, और ये कोई फेक न्यूज़ नहीं है बल्कि हंड्रेड परसेंट रियल न्यूज़ है। अभी मैं आप लोगों को प्रूफ के साथ दिखाने वाला हूँ। उससे पहले मैं आप लोगों को बता दूं कि Huobi global जो है one of the largest crypto currency exchange है और ऑलमोस्ट 50 लाख से भी ज़्यादा इसके प्ले स्टोर पे डाउनलोड है। स्क्रीन पे आप लोग देख सकते हो Huobi डॉट कॉम के ऑफिशियल वेबसाइट के थ्रू ये Announcement रिलीज़ किया गया है। तो यहाँ पे क्लियरली बताया गया है Huobi की तरफ से कि Huobi has always been committed in supporting top projects in their community relations. With the positive recommendation of Pi Network's community, Huobi will follow up closely with Pi Network's update regarding the upcoming mainnet launch. Once the main network is upgraded successfully, Pi will be reviewed for listing at the soonest. तो इसका सिंपल सा मतलब है कि Huobi जो है pi network के हर एक अपडेट्स को बहुत क्लोजली फॉलो कर रहे हैं और इन्होंने यहाँ पे बता दिया है कि pi network का जो मेन नेट प्रोसेस अभी चल रहा है वो कंप्लीट होते ही Huobi के टीम के थ्रू लिस्टिंग के लिए रिव्यू किया जाएगा और जैसे ही टर्म एंड कंडीशन सब कुछ ओके रहता है तो ये अपने एक्सचेंज पर जो है pi coin को लिस्ट करेंगे। तो ये कहना कि हर एक pi coin माइनर्स के लिए जो है बहुत इम्पॉर्टेंट और गुड न्यूज़ है। तो अभी आप लोगों के मन पे ये सवाल आ रहा होगा कि कब pi network Huobi global या फिर और भी बड़े-बड़े एक्सचेंज जैसे बाइनेंस पे लिस्ट हो सकता है या फिर कब जो है pi network के मेन नेट का पूरा प्रोसेस कंप्लीट होगा। तो ये समझ जाइए, देखिए मेन नेट का जो प्रोसेस चल रहा है वो तभी कंप्लीट हो सकता है जब सभी लोगों का KYC कंप्लीट हो जाएगा। और अभी आप लोगों को पता होगा मैक्सिमम लोगों का यहाँ पे KYC का प्रॉब्लम अभी भी चल रहा है। बहुत सारे लोगों का KYC यहाँ पे सक्सेस हो चुके हैं, अप्रूव हो चुके हैं, लेकिन बहुत सारे लोगों का KYC स्टक है। बहुत सारे लोगों को अभी भी KYC का ऑप्शन भी नहीं मिले हैं। तो सबसे पहले तो सभी लोगों का KYC होना बहुत ज़रूरी है। KYC होगा उसके बाद हम अपने मेन नेट चेकलिस्ट को पूरा कर सकते हैं और जैसे मेन नेट चेकलिस्ट पूरा हो जाए उसके बाद ही हम अपने जो माइन कर रहे हैं वो बैलेंस को मेन नेट पर ट्रांसफ़र कर सकते हैं। और जब भी ये किसी भी एक्सचेंज पे लिस्ट होता है तो हम अपने अमाउंट को जो है सेल करके उसके बाद विड्रॉ कर सकते हैं। और KYC का अपडेट मैं अगर अभी आप लोगों को बताऊं तो बहुत बड़े स्केल पे KYC यहाँ पे अभी लोगों का हो रहे हैं। मैस KYC यहाँ पे एक्टिव कर दिए गए हैं और अभी ऑटोमेशन के थ्रू KYC लोगों का होने लग रहे हैं। तो बहुत जल्द से जल्द आपको भी KYC जो है आपका हो जाएगा, अभी तक नहीं हुआ या फिर अभी तक ऑप्शन नहीं मिला है तो मिल जाएगा। तो पैसेंस बनाए रखें अभी तक अगर आपका KYC नहीं हुआ है और डेली माइन करते रहिए। तो आई होप कि ये गुड न्यूज़ आपके लिए हेल्पफुल रहा होगा। उम्मीद करता हूँ वीडियो हेल्पफुल लगा, हेल्पफुल लगता है एक लाइक जरूर कर देना, चैनल पे नए हो तो सब्सक्राइब जरूर कर देना। तब तक के लिए बाय, मिलते हैं आप लोगों से नेक्स्ट और एक इन्फॉर्मेटिव वीडियो के साथ।